हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। तो इधर मैंने रात उड़द की दाल भिगोई थी, वो रखी है, चावल भी हो रखे हैं, इधर दूध गर्म हो रहा है, उधर पानी है। तो वो क्या बना रही हूँ मैं ये देखना। और सुबह सुबह का मॉर्निंग का टाइम है, सात बज रहे हैं। तो मैं इधर दाल को धो लेती हूँ अच्छे से, इसको मुझे पीसना है तो आ, सारे छिलके निकल जाएँगे। मैंने फुला के रखी ना रात में, तो इसके सारे छिलके जो है निकल जाएँगे। तो इसको पीसना भी है मुझे, पीसने के बाद दिखाती हूँ अभी। और पूरा ब्लॉग देखना बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को। तो इधर ये देखिए, आज तिलकुट का जो व्रत होता है वो है, हमारे यहाँ व्रत नहीं होता है, पर गणेश जी का भोग लगाना है। मैंने सोचा गणेश चौथ पे है तो भोग लगाती हूँ। तो तिल इन्होंने भून कर रख दिए थे, इसको पीस लिया है मैंने। और पीस के इसमें थोड़ा सा घी गर्म कर लूँगी, घी डाल के और मीठा डाल के इसका प्रसाद बना लूँगी। तो भोग लगाने के लिए वैसे पूजा मैं नहीं करती हूँ, घर में होती है पूजा, पर व्रत हमारे यहाँ नहीं रखा जाता है तो मैं व्रत नहीं रखती हूँ। तो ये देखिए मैंने घी में घी डाल लिया है गर्म करके, और मीठा तो मीठा ज़्यादा हो गया था सच में। तो इधर मैं इसको मिला लूँगी, नहा धो के आ गई थी, बाकी मेरा काम हो गया था सारा। तो बस पूजा के लिए निकाल रही हूँ। और उड़द की दाल की बनाऊँगी मैं आज कचौड़ियाँ, क्योंकि बहुत ठंडी है मौसम, बहुत मतलब समझ ही सकते हो, गर्म कुर्ता पहन रखा है मैंने, ठंड हो रखी है और सिर भी धुलाई किया था। तो दाल पीस के और मैंने उसको फ्राई किया सिम गैस पे। मैंने फुल वो नहीं दिखाया है क्योंकि उड़द की दाल की कचौड़ी खाने का मन कर रहा था मेरा, और आ, आलू की और उसकी तो खाते रहते हैं। मैंने सोचा दाल की बनाती हूँ आज, तो दाल की बना रही हूँ। इधर कढ़ाई रख दी है, तो ये देखिए मैं भर लेती हूँ इसमें थोड़ी थोड़ी करके। उधर मैंने खीर बनाई है और दाल की कचौड़ियाँ बनाई हैं, तो आप लोग बताना किस किस को पसंद है। और ये देखिए आटा में मैंने थोड़ी सी मैदा भी डाल ली है। अगर आप खस्ता बनाना चाहते हो ना तो एक बार थोड़ी सी उलट पलट के निकाल लो उनको, फिर दोबारा से सेको तो बहुत ही अच्छी मतलब खस्ता बन जाती है। पर मैं सिम गैस पे सेक रही हूँ, हैवी नहीं की है गैस तेज़, तो इस तरह से बहुत अच्छी बनेगी। क्योंकि मुझे अभी खानी है और रखने को बनाओ तो इस तरह से बना सकते हैं आप लोग। और आज एडिटिंग कर रही हूँ तो बारिश हो रही है दिल्ली में, तो वैसे हर जगह ही हो रही है हमारे। तो मतलब ठंड ने अब की बार तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया सच में, इतनी ठंड है। और इनकी छुट्टी है तो मैंने सोचा, क्योंकि एडिटिंग कर रही हूँ, सैटरडे है, संडे को ब्लॉग जाएगा, मगर इनकी शुक्रवार की भी छुट्टी थी, क्योंकि ऑफिस एक दिन खुला रहता है और एक दिन बंद रहता है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी, सच में इतनी टेस्टी कचौड़ियाँ बनी थी। और इसमें प्याज वगैरह डालने का भी कुछ नहीं, बस मैंने फ्राई करते टाइम तेल दिया, उसमें दाल डाल दी, उसके बाद में थोड़ी सी भुन गई तो सौंफ मैंने पीस के रखी है, सौंफ का पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक पाउडर, बस यही डाला है, नमक सॉरी।
ये देखिए खीर बना के मेरी तैयार है और खीर एकदम बहुत ही अच्छी बनी है। सच में मैं दो से ढाई से तीन घंटा सिम गैस पे खीर बनाती हूँ तो बहुत अच्छी बनती है। और पानी रखा था, पानी में चावल मैं फुला लेती हूँ। चावल फूल जाते हैं पानी में अच्छे से, क्योंकि दूध में काफ़ी देर में फूलते हैं, तो बस इतना ही पानी रखती हूँ जितना चावल पानी को पी लें। तो और आप भी आ जाइए गर्मा गर्म कचौड़ियाँ खाने के लिए। तो मैं बस इनके लिए कर देती हूँ, लगभग बनी गई कचौड़ियाँ तो खाएंगे। और मंदिर वगैरह भोग लग गया है, पूजा वगैरह हो गई है। तो खीर के साथ में सच में आलू की हो या किसी की, मुझे खीर के साथ में कचौड़ी अच्छी लगती है, दही के साथ में भी बहुत अच्छी लगती है, पर खीर के साथ में भी। और दाल की कचौड़ी है तो तुम चाय से खाओ तो बहुत। तो ये गाय को दे करके आ गए थे। तो ये देखिए मैं मंदिर की पूजा दिखा रही थी कि भोग वगैरह लग गया, मंदिर की पूजा वगैरह हो गई थी। और ये था मॉर्निंग का टाइम। तो मॉर्निंग के टाइम में मेरे बर्तन वगैरह पड़े थे और सच में हस्बैंड रहते हैं तो मेरा काम करवा देते हैं, पर वो कुछ ना कुछ काम को बिगाड़ ही देते हैं किचन में। उस दिन मैंने किचन में बोले मैं कुछ करता हूँ, तो पता है मैंने लगा दिया था, मैंने सोचा कि आप मलाई चला दो, मैंने करके रख गई थी मिक्सी के जार में, पर उन्होंने जार की वो डंडी सी होती है वो हटा दी, पता नहीं कैसे करके हट गई। और उसके बाद में दूसरे दिन फिर जो उड़द की दाल थी तो मैं मतलब सारा मसाला कुछ डाल के फ्राई कर रही थी, हो गई थी लगभग, थोड़ी रह गई थी, और मैं चली गई और उन्होंने पता नहीं कैसे करके वो भी जला दी। तो इससे अच्छा तो <laughs> मुझे लगता है ना खुद कर लूँ। ये कुछ काम के लिए कभी मना नहीं करते, हर जो काम होता है मेरे साथ में करवा लेते हैं, पर मुझे डर लगता है, मैं सोचती हूँ ना कि आप मेरा इतना काम करोगे नहीं, इतना बिगाड़ दोगे, इससे तो अच्छा मैं ही कर लूँ। कुछ ना कुछ काम बिगड़ ही जाता है। तो वही एक दुनिया के ना हस्बैंड लोग कुछ काम बिगड़ जाता है, डांट पड़ती है, और मेरा मतलब इनका ये ज़रूर काम बिगड़ जाता है, मुझे गुस्सा आता है फिर किससे तो अच्छा मैं ही कर लेती, अब किसने बोला था करने के लिए और मेरा ये काम बिगाड़ दिया वो बिगाड़ दिया। सच में बहुत रहता है, क्योंकि आदमी लोगों का देखा भी वो चाय बनाएंगे तो चलनी कहीं कुछ कहीं, तो बस वही है कि मेरी वजह से <laughs> इनको हो जाता है। फिर बोलते हैं कि मैं नहीं करूँगा, मेरे से बिगड़ जाता है और गुस्सा हो जाती है। तो इधर मैं बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। और तो ये देखिए बर्तन मेरे साफ़ हो चुके हैं। वैसे इसको बर्तन के स्टैंड को मैं डेली पानी डाल के धोती हूँ, पर इसमें थोड़ा सा कुछ लग रहा था तो मैंने सोचा कि जूना मार के और अच्छे से इसको साफ़ कर लेती हूँ। और ठंड में पानी में हाथ देना तो समझो कि मौत मौत के मुंह में हाथ देना है। सच में इतना ठंडा ठंडा पानी रहता है। और किचन में तो पता नहीं क्यों मेरा इतना ही ठंडा रहता है कि बहुत ज़्यादा। पर गीज़र का भी पानी लूँ, गर्म ठंडे में हाथ देने से मेरे हाथ ख़राब हो जाते हैं, इसलिए मैं नहीं करती। तो ठंडे किचन वगैरह का काम मैं ठंडे से ही कर लेती हूँ। और सच में ऐसा लग रहा था हाथ जब बर्तन धो के और निकालूँ ना तो लाल पड़ जाते हैं, ऐसे हाथ हो जाते हैं।
तो अभी तो मैंने सॉल ओढ़ रखी है, बाकी काम से लगूँगी। गैस वगैरह साफ़ करना और पोंछा वगैरह पड़ा है तो उसे लगाऊँगी। तो ये देखिए इधर मैं स्लब वगैरह साफ़ कर लेती हूँ। डेली का रहता है बस यही कि कुछ ना कुछ इधर रखते रहती हूँ ना, खाना पीना तो बस जूना मार के और गीले कपड़े से अच्छे से इसको साफ़ करती हूँ, गैस वगैरह भी अच्छे से साफ़ करती हूँ। तो मैंने सोचा था कि देखिए गैस भी मैं साफ़ कर दूँगी, डेली का रहता है मेरा। और पता है मैं किसी किसी की देखती हूँ मतलब कि रेसिपी दिखाना या कुछ भी करना तो मेरा मतलब यही रहता है कि गैस वगैरह साफ़ होनी चाहिए। मेरा यही नहीं है कि वीडियो में करती हूँ तभी, मेरा डेली का काम है। हम भी तो डेली बिना नहाए नहीं रह सकते हैं तो इन पर खाना पीना बनाते हैं तो इनको भी हमारा साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किचन का। और मैं शाम को डेली मतलब गीला सूखा कपड़ा ही मार देती हूँ स्लब पे, गैस पे, पर सुबह चाय वगैरह बना के जो भी, तो मैं जब पोंछा लगाती हूँ इससे पहले मेरी स्लब वगैरह टाइल्स वगैरह सारी कुछ साफ़ होती हैं। और आप लोग देख ही सकते हो वाइट टाइल हैं, कुछ भी गिर जाए तो मुझे तो हस्बैंड ने मतलब इतना कुछ बिगाड़ दिया था तो उसके पीछे मैं लगी हुई थी और अभी मुझे पोंछा वगैरह भी लगाना है। और पता नहीं क्यों कि उनके हाथ से कुछ ना कुछ काम बिगड़ ही जाता है। तो इधर मेरी दो तीन बार मैंने गीले कपड़े से गैस को साफ़ कर दिया और उसके बाद मैं सूखा कपड़ा से पोंछ दूँगी। और किसी दिन ज़्यादा वैसा लगता है ना तो मैं पानी से भी धो देती हूँ, पर पानी इसमें आप लोग रैक वगैरह देख सकते हो इनमें जाता है तो इसलिए मैं नहीं करती। तो ये देखिए सूखे कपड़े से, क्योंकि चिपचिपा मौसम सा हो रखा है, बारिश हो जाती है ना तो साफ़ नहीं होता, तो इसलिए मैंने टेल्स वगैरह सारी पोंछ दी हैं। तो इसलिए मेरा लगभग काम हो ही गया, पोंछा वगैरह सब कुछ हो चुका है। और ये देखिए किचन, पहले किचन में पोंछा वगैरह कर लेती हूँ क्योंकि किचन में करना मेरा बहुत ज़रूरी है पहले। और उसके बाद में बाकी काम नहाना धोना कपड़े वगैरह बचे हैं तो उसके बाद में मैंने कचौड़ियाँ वगैरह बनाई थी, नहा धो के पूरा काम फिनिश करके आ गई थी, उसके बाद में बनाई थी। तो चलिए पहले पोंछा लगा लेती हूँ। और सच में ठंड लग रही थी, कपड़े ऊपर हो जाते हैं ना, तो पोंछा लगाना एक समझो कि ठंड के मौसम में पोंछा लग गया तो सारा कुछ काम हो गया। तो बस इधर से यहाँ से लेके इधर किचन में पहले दो बार किचन में कर लूँगी, उसके बाद मैं उधर साफ़ करूँगी। तो बस यही था और I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। और मुझे बताना कि ना मैं लाइव शुरू करूँ या नहीं करूँ, तो क्योंकि मेरा वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है और तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों से पूछ लूँगी। तो ये देखिए गर्म चप्पल भी लेके आई थी। वैसे मुझे इतनी ठंड लगती है कि ना ठंडे में नीचे पैर नहीं रखा जाता है तो इसलिए मैं गर्म चप्पल भी लेके आई थी। तो लगभग मेरा पोंछा वगैरह हो चुका है और इधर बचा है तो ये बाल्टी रखी है, इन्होंने गर्म पानी दे दिया था, गीजर में चला दिया। तो उसके बाद में मैं इधर लेके जाऊंगी। पर क्या फ़ायदा, ये देखिए कपड़े भी स्टैंड रखा है इधर ही, उधर बेटा उस रूम में पढ़ाई कर रहा है तो उस रूम से इस रूम में उसने रख दिया है। तो क्योंकि धूप नहीं निकल रही है और धूप ऐसी ही निकलती है, पर आज तो बहुत ही ज़्यादा, सच में बहुत ज़्यादा ठंड थी जिस दिन मैं एडिटिंग कर रही थी। तो लगभग मेरा पोंछा वगैरह हो चुका है। तो चलिए फिर काफ़ी सारी बात हो गई और वीडियो बड़ा हो गया और ज़्यादा नहीं तो दो से तीन मिनट वीडियो ज़रूर वॉच करना। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। और सर्दी में तो समझ सकते हो आप लोग वीडियो वगैरह बनाने का भी मन नहीं करता है क्योंकि ठंड लगती है और ये लगता है कि काम हो जाए वही बढ़िया, क्या वीडियो वगैरह इधर से उधर मोबाइल को उठाएं। तो फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि एक दिन छोड़ के मेरा एक दिन वीडियो जाता है, चला जाए। तो ये देखिए हो चुका है मेरा और बची है बालकनी वगैरह उधर से लगा के लाऊंगी तो सारा कुछ हो चुका है। तो चलिए फिर बाय, कल मिलती हूँ आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ में।